नमस्कार दोस्तों। तो हम लोग eyedrishti का जो current affairs कर रहे थे eyedrishti का, तो इसमें जो है दो पार्ट कर चुके हैं। हम लोग व्याख्या पूरा कर रहे हैं, ये नहीं कि लाइन टू लाइन पढ़ा जा रहा है। इसमें जो है आप देख रहे होंगे कि टॉपिक लिया जा रहा है और उसके बाद उसका एक्सप्लेनेशन बताया जा रहा है, और ये भी बताया जा रहा है कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इसी में ही नेक्स्ट टॉपिक जो है मोदी सरकार 3.0। इसका मतलब ये हुआ कि जो मोदी जी की गवर्नमेंट बनी है, मतलब प्रधानमंत्री बने हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, तो उन्हीं का 3.0 तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं। तो इसी बात का यहाँ पर जिक्र है। खैर ये टॉपिक अगर आप घटनासार में पढ़े होंगे तो वहाँ पर अच्छा दिया गया है एज कंपेयर टू eyedrishti. तो घटनासार अगर आप नहीं पढ़े हैं तो जाके एक बार वहाँ पर वीडियो देख लीजिएगा। तो आइए सीधे बात करते हैं कि मोदी सरकार 3.0। तो जो अभी हाल फिलहाल में 18वीं लोकसभा का आयोजन हुआ है, मतलब चुनाव हुआ है, उसमें पाँच सौ तिरालीस सदस्यों को चुना जाना था। इसमें सात चरणों की मैराथन प्रक्रिया थी जो है, इसमें सात चरण में ये हुए हैं चुनाव, जो 19 अप्रैल 2024 से 1 जून 2024 तक संपन्न हुआ है मतदान इसका। इसमें जो है भारत के चुनावी इतिहास में दूसरा सबसे लंबा मतदान माना गया है इसको, जो 18वीं लोकसभा चुनाव हुआ है इसी को भारत के चुनावी इतिहास में दूसरा सबसे लंबा मतदान अभ्यास माना गया है। और ये ऐसा है कि पहले जब हुआ था, ऐसा फर्स्ट टाइम जब हुआ था 1951 से 1952 तक का जो चुनाव हुआ था, उस समय ऐसा माना जाता था कि जो है चार महीने तक की अवधि में समाप्त हुआ था। और सबसे छोटा अवधि जो बात करते हैं 1980 का था, चार दिनों में ही समाप्त हुआ था। तो ये पॉइंट आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ये फैक्ट आने की संभावनाएं बनी रहती हैं इस टाइप से। तो यहीं पे ही बात करते हैं, थोड़ा सा चुनाव के बारे में बात करते हैं कि 2024 का जो आम चुनाव था ये 96.88 करोड़ मतदाता इसमें पंजीकृत थे इस आम चुनाव में, इस जो लोकसभा का चुनाव हुआ है। इसमें पहली बार, यहाँ जो आप इम्पोर्टेंट फैक्ट नोट करेंगे, पहली बार अखिल भारतीय स्तर पर पचासी वर्ष से अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिकों को और 40 प्रतिशत की मानक दिव्यांगता जो है उन्हें जो है घर से मतदान करने की सुविधा प्रदान की गई थी।
ये, और इसके आइकॉन को नोट कर लीजिएगा जो इसके ईसीआई द्वारा, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा जिन्हें ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया था, वो अर्जुन पुरस्कार विजेता और पैरा तीरंदाज हैं शीतला देवी, शीतल देवी। इनको आप देखे भी होंगे इनके वीडियो में। तो इन्हीं को आइकॉन नियुक्त किया गया था ब्रांड एम्बेसडर के तौर पे। वहीं पर जो ऐतिहासिक कदम उठाए गए हैं, पहली बात तो ग्रेट निकोबार द्वीप की सोमपेन जनजाति, आपको ये नोट डाउन करना है कि सोमपेन जनजाति कहाँ पर हो पाई जाती है। तो सोमपेन जनजाति जनजाति नोट डाउन कर लीजिएगा। ये पहली बार आम चुनाव हुआ, दो पहली बार ये मतदान दिए हैं 2024 में। तो सोमपेन जनजाति हो सकता है एग्जाम एग्जामिनर पूछ भी सकता है, तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे। आपके लिए ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट था जो इसका पहला भूमिका था, तो भूमिका ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जा हो गया था। अब इसमें बात करते हैं ईसीआई के अनुसार क्या बात हुई है, जो याद करने योग्य बातें हैं कि 2024 में जो आम चुनाव हुआ है, सभी चरणों में कुल मिलाकर जो मतदान केंद्रों पर 65.79 प्रतिशत मतदान दर्ज किए गए हैं। वहीं अगर देखा जाए तो इसमें 65.79 परसेंट में जो डाक मत थे, पोस्टल वोट, वो काउंट नहीं किए गए हैं, शामिल नहीं हैं। वहीं अगर लक्षद्वीप राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेशों में लक्षद्वीप सर्वाधिक मतदान दर्ज किया गया, लक्षद्वीप में सर्वाधिक 84.16 मतदान दर्ज किए गए हैं परसेंट। जबकि वहीं बिहार की बात करते हैं तो छप्पन दशमलव एक नौ परसेंट मतदान रहा है और वहीं उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो छप्पन दशमलव नौ दो परसेंट मतदान दर्ज किया गया है। आप देखेंगे कि यहाँ पर यूपी और बिहार में बिहार में आप देखते हैं राजनीति ज़्यादा होता है, लेकिन यहाँ पर मतदान जो है अगर परसेंट की बात करें तो कम है। फिर नेक्स्ट पॉइंट जो इसमें इम्पोर्टेंट है, खासकर अगर देखें तो जो चार जून को रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था इसका, और उसमें 542 संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों के लिए ही संपन्न हुआ आम चुनाव। जबकि वहीं बात करें तो गुजरात स्थित जो सूरत लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र था, वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के एक नाम शख्स का नाम याद रखिएगा, मुकेश कुमार चंद्रकांत दलाल, जो है निर्विरोध विजयी घोषित हुए थे। तो ये इम्पोर्टेंट इसीलिए हो जाता है क्योंकि जो है निर्विरोध आज के समय में लड़ना थोड़ा सा टफ होता है। तो गुजरात के में स्थित है सूरत लोकसभा सीट पे निर्विरोध जीते हैं मुकेश कुमार चंद्रकांत दलाल।
वहीं अगर बात करें तो अब सीटों की संख्या किसको कितना मिला है, तो अठारहवीं लोकसभा में बीजेपी को जो सर्वाधिक मिला था 240 सीटें जीती हैं, सबसे बड़े दल के रूप में उभर के आई है। वहीं अगर राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, तो निन्यानवे सीटों के साथ दूसरे स्थान पर बनी रही। लेकिन इसमें सबसे अच्छा अगर प्रदर्शन देखा जाएगा तो उत्तर प्रदेश में तो समाजवादी पार्टी ने 37 सीटें जीतकर तीसरे स्थान पर रही, जो कि अगर टोटल सीटों की बात करें उत्तर प्रदेश में लोकसभा की तो 80 सीटें हैं। तो इसीलिए सैंतीस सीटें निकालना ये अपने आप में एक अच्छा कदम रहा है, खासकर भारत राष्ट्र समाजवादी पार्टी के लिए। फिर यहाँ पर देखेंगे लोकसभा निर्वाचन प्रमुख जो परिणाम दर्ज किया गया है उसको शॉर्ट में देख लीजिए कि बीजेपी को 240। एक बात और ध्यान दीजिएगा कि अब जो है वर्तमान समय में वर्तमान समय में केवल सात जो है यहाँ पर दल हैं, अब सात दल हैं राष्ट्रीय दल जो हैं, पहले क्या थे, आठ थे। तो बीजेपी को यहाँ पर 240 मिले थे, आईएनसी मतलब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को 99 सीट। यहाँ पर जो स्टार मार्क किया गया है इसका मतलब है कि ये जो है दो जगह से, खासकर राहुल गांधी की बात करते हैं, राहुल गांधी की सीट थी रायबरेली और वायनाड, तो वायनाड की सीट इन्होंने छोड़ा है, तो इसीलिए यहाँ पर यहाँ स्टार मार्क किया गया है। समाजवादी पार्टी की बात करें, एसपी 37 सीटें और AITC all India Trinamool Congress जिसे 29 सीट इसे मिला है, और डीएमके को 22, टीडीपी को 16 और जेडीयू को 12। वहीं अगर देखा जाए तो सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा समाजवादी पार्टी का 2024 में। उत्तर प्रदेश के 80 टोटल 80 जो है सीट ही है यहाँ पर निर्वाचन क्षेत्र में समाजवादी पार्टी को 37 सीटें मिली हैं। एक और पॉइंट नोट डाउन यहाँ करिएगा कि रकीबुल हुसैन आईएनसी प्रत्याशी का नाम है, ये धुबरी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से हैं, असम के हैं, ये संबंधित राज्य की बात करें, इनको सर्वाधिक वोट मिला है। कितना मिला था सर्वाधिक, कितने मतों के अंतर से जीते हैं, दस लाख बारह हज़ार चार सौ छिहत्तर मतों के अंतर से मिले हैं। शिवराज सिंह चौहान की बात करते हैं, बीजेपी के हैं, विदिशा मध्य प्रदेश से संबंधित है ये स्टेट, और इन्हें बयासी हज़ार सॉरी आठ लाख इक्कीस हज़ार चार सौ आठ मतों के अंतर से जीते हैं। वहीं बीजेपी के हैं सी आर पाटिल, नवसारी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र था इनका, गुजरात से है, सात लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ इकतीस मतों के अंतर से जीते हैं।
कुछ जो पॉइंट है यहाँ पर नोट डाउन करिएगा कि अठारहवीं लोकसभा की बात करते हैं, सबसे युवा सांसद की बात आती है तो प्रयागराज उत्तर प्रदेश के जो पुष्पेंद्र सरोज हैं उनकी आयु 25 वर्ष है। अठारहवीं लोकसभा में सबसे कम उम्र के सांसद हैं ये। डेट ऑफ बर्थ इनका है एक मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे, कौशाम्बी संसदीय क्षेत्र से सांसद निर्वाचित हुए हैं। समाजवादी पार्टी से संबंध है इनका। वहीं महिलाओं में बात करें तो अठारहवीं लोकसभा में सबसे युवा महिला सांसद जो रही हैं प्रिया सरोज रही हैं। ये वाराणसी की जन्मी हैं और अठारहवीं लोकसभा में सबसे कम आयु की महिला रही हैं, पच्चीस वर्ष की ये भी हैं। तेईस नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को इनका जन्म हुआ है और मछली शहर संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से सांसद निर्वाचित हुई हैं। समाजवादी पार्टी से ये भी संबंध है इनका। इस समय जो है 2024 में बात करते हैं तो चौहत्तर महिलाएं इस बार मतलब सांसद के रूप में निर्वाचित हुई हैं, तेरह दशमलव छः तीन परसेंट हैं टोटल। जबकि 2019 में देखेंगे आम चुनाव में तो अठहत्तर महिलाएं विजयी हुई थीं। वहीं आप देखिए नई दिल्ली में एनडीए का जो संसदीय दल का बैठक हुआ था, यही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के को सर्वसम्मति से एनडीए संसदीय दल का नेता चुन लिया गया था। राष्ट्रपति भवन में आयोजित हुआ था एक समारोह, जहां पर इन्हें श्री नरेंद्र मोदी जी को लगातार तीसरे कार्यकाल के लिए भारत के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण करवाए थे। ये दूसरे ऐसे प्रधानमंत्री हैं। पहले प्रधानमंत्री जो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे, जिन्हें जो है लगातार तीन बार प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। प्रधानमंत्री के अतिरिक्त अगर बात करें तो तीस कैबिनेट मंत्रियों, पाँच राज्य मंत्रियों, स्वतंत्र प्रभार की बात करें छत्तीस राज्य मंत्रियों ने भी शपथ ग्रहण किया है। और प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद के शपथ ग्रहण समारोह के लिए भारत के पड़ोसी देश हिंद महासागर क्षेत्र के नेताओं के विशिष्ट अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया था। प्रमुख विदेशी नेताओं की बात करते हैं तो रानिल विक्रमसिंघे श्रीलंका के तत्कालीन प्रेसिडेंट, डॉक्टर मोहम्मद मुइज्जू मालदीव के प्रेसिडेंट हैं। शेख हसीना की बात करते हैं तो बांग्लादेश की तत्कालीन प्रधानमंत्री हैं। प्रविंद कुमार जगन्नाथ की बात करें तो मॉरिशस के प्रधानमंत्री, पुष्प कमल दल दहल प्रचंड नेपाल के प्रधानमंत्री और शेरिंग तोबंगे तोबगे भूटान के प्रधानमंत्री और अहमद अफीक सेशल्स के उपराष्ट्रपति को बुलाया गया था। इस समारोह में शामिल भी हुए थे। तो आप इनका नाम याद रखिएगा कि किसके कहाँ के प्रधानमंत्री कहाँ के प्रेसिडेंट हैं। वहीं अगर बात करते हैं कि चार राज्यों में विधानसभा चुनाव की बात करें तो ईसीआई ने 16 मार्च 2024 को एक प्रेस नोट के माध्यम से लोकसभा के गठन हेतु तो आम चुनाव 2024 के साथ चार राज्य जो कि आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, सिक्किम में विधानसभा चुनाव 2024 के कार्यक्रम की घोषणा की थी।
यहाँ पर जो ध्यान देना है, कुछ ही पॉइंट पे ध्यान देना है कि आंध्र प्रदेश की विधानसभा चुनाव की बात करें अगर हम, तो इसमें टोटल सीटें कितनी हैं, तो टोटल सीट याद रखिएगा 175 है। जब भी आता है क्वेश्चन तो सूची फॉर्म में आता है, सुमेलित करने के लिए आता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आंध्र प्रदेश का नाम देगा, आंध्र प्रदेश का जो है 175 सीट, यहाँ पर आप नोट डाउन कर लीजिएगा, 175 सीट है। और वहीं पर जो रिजर्व है सीटें यहाँ पर 29 सीट एससी के लिए, 7 सीट जो है एसटी के लिए है। ये पंद्रहवीं विधानसभा का कार्यकाल था जो समाप्त हो गया है 12 जून 2019 से 11 जून 2024 तक निर्धारित था। आंध्र प्रदेश की बात किए हैं। अब यहाँ के जो सीएम नियुक्त बने हैं, सीएम की बात करते हैं तो TDP Telugu Desam party, Bharatiya Janata party और जेएनपी के गठबंधन एनडीए की भारी जीत हुई है। और जबकि सत्तारूढ़ जो है तो थी यहाँ पर वाईएसआरसीपी, यहाँ पर हार हो गई है इनका। तो एन चंद्रबाबू नायडू यहाँ के जो है सीएम के रूप में शपथ ग्रहण किए हैं। और वहीं पर ये हाईलाइट क्वेश्चन इसलिए बना है क्योंकि आप देखे होंगे कि काफ़ी वीडियो वायरल हुआ था कि लोकप्रिय तेलुगु अभिनेता जो हैं जनसेना पार्टी के संस्थापक भी हैं ये पवन कल्याण को आंध्र प्रदेश के उप उप मुख्यमंत्री के रूप में बनाया गया है। और अपने चार दशक से अधिक के राजनीतिक करियर के दौरान जो श्री नायडू ने चौथी बार आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री के पद पर ग्रहण किया है, चौथी बार है इनका। उड़ीसा विधानसभा चुनाव की बात करते हैं तो टोटल यहाँ पर 147 सीटें हैं उड़ीसा में, 24 सीटें एससी के लिए हैं, 33 सीटें एसटी के लिए रिजर्व हैं। यहाँ यहाँ पर बीजेपी ने ठीक ठाक प्रदर्शन किया, बीजेपी ने 78 सीटें जीती, सामान्य बहुमत हासिल किया है यहाँ पर। बीजू जनता दल जो वहाँ पर देखा जाए ये लगातार 24 वर्ष से शासन कर रहा था, इनका अंत हो गया, नवीन पटनायक थे इनके नेता। और वहीं देखें भुवनेश्वर उड़ीसा में आयोजित एक समारोह मोहन चरण माझी ने राज्य के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया। तो मोहन चरण माझी को याद रखिएगा, उड़ीसा से संबंधित अगर बात आएगी तो मोहन चरण माझी को याद रखिएगा। वहीं पर दो उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं, कनक वर्धन सिंह देव और प्रवती परिदा। बीजेपी ने विधानसभा चुनाव में पहली बार अपने दम पर बहुमत हासिल किया है, सरकार का गठन किया है। अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं। अरुणाचल प्रदेश में आप देखेंगे 2024 में कि यहाँ पर टोटल सीटें 60 है।
59 सीटें अनुसूचित जनजाति के हैं, रिजर्व हैं। अरुणाचल प्रदेश में 15 विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों हेतु चुनाव का एक चरण जो हुआ था 19 अप्रैल 2024 को संपन्न हुआ है। यहाँ पर यहाँ पर जो याद रखना है आपको वो है 13 जून 2024 को ईटानगर में बीजेपी नेता पेमा खांडू ने लगातार तीसरे कार्यकाल के लिए अरुणाचल प्रदेश के उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया। तो पेमा खांडू को याद रखिएगा। चौना मीन उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं। वहीं सिक्किम की बात करते हैं तो 3 जून 2019 से 2 जून 2024 तक निर्धारित था ये। सिक्किम में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में कुल संख्या अगर बात करें तो 32 है, 32 है और यहाँ पर दो सीटें एससी की रिजर्व हैं। सिक्किम में 32 विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र हेतु चुनाव ही चरण 19 अप्रैल 2024 को ही संपन्न हो गया है। और यहाँ पर प्रेम सिंह तमांग के नेतृत्व में एसकेएम मतलब सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा भारी जीत हासिल की है और लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए हिमालयी राज्य सिक्किम में सत्ता प्राप्त करने में सफल भी रही है। तो सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा के अध्यक्ष जो हैं प्रेम सिंह तमांग ने गंगटोक में आयोजित एक समारोह में लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए सिक्किम के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया है। तो ये चुनाव से संबंधित था। यहाँ पर ज़्यादा नहीं पूछेगा चुनाव से संबंधित। चुनाव से संबंधित ये पूछेगा कि कौन से स्टेट्स में कौन सीएम बने हैं, क्योंकि दो जगह तीन जगह बदले हुए हैं, एक जगह खासकर बदले हैं उड़ीसा में, तो उनको ज़रूर याद रखिएगा। और सीटों की संख्या पूछ सकता है, विधानसभा सीटों की संख्या है वो, इसीलिए पूछ सकता है। वहीं बात करें अंतर्देशीय विश्लेषण, एक देखिए ये रिपोर्ट बेहद इंपॉर्टेंट है। एक अंतर्देशीय विश्लेषण, ये धार्मिक अल्पसंख्यकों की हिस्सेदारी, एक अंतर्देशीय विश्लेषण, ये 1950 से लेकर 1915 तक। अब इसमें क्या पढ़ना है, सबसे पहले आप तो यही देख जान लीजिए कि कौन इसको जारी किया है। तो economic advisory council to the prime minister, प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद जो है उन्होंने ये अध्ययन प्रकाशित किया है। और ये आप देखेंगे कि सभी को काउंट किया गया है इसमें, अंतर्देशीय है, देश के बाहर भी है अपना देश भी है इसमें शामिल। तो ये पैंसठ वर्षों की अवधि में जो 1950 से 2015 के मध्य की स्थिति को दर्शाता है। इसमें जो है विश्व भर में अल्पसंख्यकों की स्थिति पर बात की गई है। और वहीं 1950 में बहुसंख्यक धार्मिक जनसंख्या की कुल जनसंख्या में हिस्सेदारी 50 परसेंट से अधिक थी, ये बात देखा गया है। अब देखिए जो यहाँ पर नोट डाउन करना है आपको, नोट डाउन करिएगा।
1950 से 2015 तक की जब भी बात होगी इस रिपोर्ट के अनुसार तो 2000 1950 से 2015 तक की बात होगी 65 ईयर्स की बात होगी, वर्ष की बात होगी। इसमें जो हिंदुओं की हिस्सेदारी थी 7.82 परसेंट की कमी दर्ज की गई है। और जबकि वहीं देखेंगे तो मुसलमानों और ईसाइयों और सिखों की हिस्सेदारी बढ़ी है, लगातार बढ़ी है। 1950 में जो हिंदुओं की जनसंख्या थी 84.68 परसेंट थी, वहीं घट कर 2015 में घट कर अठहत्तर दशमलव ज़ीरो छः परसेंट हो गई है। लेकिन वहीं अगर देखा जाए मुस्लिम आबादी की बात करें तो 1950 में 9.84 परसेंट थी, जबकि 2015 में ये बढ़कर 14.09 परसेंट हो गई। इसका मतलब है कि 43.15 परसेंट तक की वृद्धि दर्ज की गई है। तो स्टेटमेंट जब भी बनेगा तो यही बनेगा कि 14 पॉइंट से घटकर 9.84 बनेगा यहाँ पर। तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा, बढ़ी हुई है, घटी नहीं है। कितनी बढ़ी है? 43.15 परसेंट हुआ है वृद्धि। फिर वहीं ईसाई धर्म की बात करते हैं, ईसाई आबादी की बात करें तो 2.24 परसेंट से बढ़ गया है 2.36 परसेंट हो गया है। और इसके मध्य अगर बात करते हैं 1950 से 1915 के मध्य तो पाँच दशमलव तीन आठ परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई है। सिख आबादी की बात करें तो 1950 में 1.24 परसेंट थी 2015 में 1.85 परसेंट दर्ज की गई है। इस दौरान क्या हुआ, 6.58 परसेंट की वृद्धि देखने को मिलती है। वहीं बौद्ध धर्म की अगर आप बात करते हैं तो 0.5 परसेंट थी, जो 2015 में बढ़कर 0.81 परसेंट हो गई है। और जैन समुदाय की बात करते हैं तो 0.45 परसेंट से घट गई है, 0.36 परसेंट हो गई है। पाँच गैर मुस्लिम देशों में म्यांमार, भारत, नेपाल बहुसंख्यक धार्मिक संप्रदाय की हिस्सेदारी में गिरावट देखी गई है, जबकि श्रीलंका और भूटान में इनकी हिस्सेदारी में वृद्धि देखी गई है। अब एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो नागरिकता संशोधन नियम 2024 आया है, इस पे बात करते हैं क्योंकि इस पे बहुत ज़्यादा आंदोलन भी हुए थे। तो वर्ष 2019 में धार्मिक उत्पीड़न या ऐसे उत्पीड़न के डर के कारण जो पाकिस्तान, तीन देश का नाम याद रखिएगा, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान। यहाँ पर देखिए, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से जो पलायन करके भारत में आए थे अल्पसंख्यक समुदाय, जिसमें हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख, पारसी, ईसाई शामिल थे। ध्यान दीजिएगा, मुस्लिम नहीं लिखा गया है यहाँ पर, हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख, पारसी, ईसाई शामिल थे, उन्हीं की बात हो रही है। उन्हीं को नागरिकता देने की बात।
कही गई है। तो ऐसे में एक विधेयक आता है, नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 संसद में पेश किया गया और इसमें जो है इसके तहत नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन का प्रावधान भी किया गया है। 11 दिसंबर 2019 को संसद द्वारा यह विधेयक पारित किया गया था। तत्पश्चात जो है 12 दिसंबर को आप देख रहे होंगे कि प्रेसिडेंट का सिग्नेचर हो जाता है, इस पर विधेयक को स्वीकृति मिल जाती है। और उस समय प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद जी। फिर ये विधेयक जब स्वीकृति कर ही ली गई है तो नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 के नाम से अब जाना जाता है। 10 जनवरी 2020 को अधिनियम लागू होना था, लेकिन ये नियमों के अभाव की वजह से जो है ये अधिसूचित नहीं किया जा सका, गृह मंत्रालय द्वारा ये करना था। लेकिन 11 मार्च 2024 को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इसको जो है सिटीजन सिटीजन अमेंडमेंट रूल 2024 को राजपत्र के माध्यम से अधिसूचित किया है, जो 2019 में संसद द्वारा पारित नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के कार्यान्वयन को सक्षम करेगा। ये इसमें जो है कि किसको लाभ प्राप्त होगा, तो हिंदू, सिख, मौत, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई प्रवासियों को लाभ प्राप्त होगा। 31 दिसंबर 2014 तक जो भारत में प्रवेश कर चुके हैं, भारत की नागरिकता चाहते हैं, उनको कुछ अर्हताएँ हैं, क्वालिफाई करना होगा। जैसे आवेदकों को अपने मूल देश, धर्म, भारत में प्रवेश की तारीख और संविधान की आठवीं अनुसूची में जो निर्दिष्ट भाषाएँ हैं उसमें से एक भाषा का ज्ञान साबित करना होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि आवेदकों को अपने मूल देश, धर्म, भारत में प्रवेश की तारीख और एक भारतीय भाषा का ज्ञान उन्हें बताना होगा जो संविधान में उल्लिखित है, आठवीं अनुसूची के माध्यम जो है, आठवीं अनुसूची में जितनी भाषाएं हैं। उद्देश्य क्या है इसका, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 का, कि जो प्रवासी आए हुए हैं उनको जो है नागरिकता देना है, भले उनके पास दो हज़ार उन नागरिकता अधिनियम 1955 के अनुसार वैध यात्रा दस्तावेज ना रहा हो तब भी। फिर नेक्स्ट बात करते हैं दिबांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना। अब ये पूछ सकता है दिबांग घाटी कहाँ पर है, दिबांग नदी की बात आ सकती है इसमें जो है। और इस पर जो बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजनाएं हैं, खासकर ये जब देता है कि दिबांग परियोजना कौन सी परियोजना है, तो बहुउद्देशीय भी आता है। ये ये सब इस टाइप के क्वेश्चन जो आते हैं मिलान करने के लिए आते हैं, सुमेलित करने के लिए आते हैं। और यह भी पूछता है कि कौन सी परियोजना है, तो जल विद्युत है, तो ये पवन ऊर्जा से संबंधित है, तो यहाँ पर जल विद्युत परियोजना है, दिबांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना। तो जिस तरह ये क्वेश्चन आने की संभावना इसमें बनती है वो बताया गया है। तो जल विद्युत सह बाढ़ नियंत्रण योजना है ये, और इस परियोजना से जो है 2880 मेगावाट, मतलब 12 इंटू दो सौ चालीस मेगावाट बिजली उत्पादन होगा इससे। इसका निर्माण अरुणाचल प्रदेश के निचली दिबांग घाटी में एक जिला है, वहाँ पर एक स्थित गांव है मुनली गांव, वहाँ पर स्थापित किया गया है ये हाइड्रो पावर प्लांट। ये दिबांग नदी पर स्थित किया जाएगा, दिबांग नदी पर इसका निर्माण किया गया है। जो अगर देखा जाए दिबांग नदी की बात करें तो ये 5000 मीटर से अधिक की ऊंचाई पर तिब्बत सीमा के निकट हिमालय के बर्फ से ढके दक्षिणी भाग से होता हुआ आता है यह नदी। फिर यहाँ पर जो याद रखना है आपको कि ये जो है परियोजना की आधारशिला 9 मार्च 2024 को रखी गई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, और इसका विकास जो कर रहे हैं एनएचपीसी लिमिटेड द्वारा किया जाएगा। इकतीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर करोड़ रुपए की लागत से निर्मित किया जाएगा और 278 मीटर ऊंचे बांध का निर्माण प्रस्तावित है। इसमें सबसे ऊंचा कंक्रीट ग्रेविटी बांध होगा ये, इसको यहाँ पर इम्पोर्टेंट मार्क कर लीजिएगा क्योंकि ये अभी तक का 278 मीटर ऊंचे बांध का निर्माण जो किया जाएगा ये सबसे ऊंचा कंक्रीट ग्रेविटी बांध होगा। रोलर क्रैम्प्टेड कंक्रीट तकनीक से किया जाएगा और यह विश्व का सबसे ऊंचा आरसीसी बांध होगा। ये इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। एक महीने में देखा जाए तो इस बांध का जो लक्ष्य है अपने चरम पर एक महीने में पाँच लाख क्यूबिक मीटर से अधिक जल ग्रहण संग्रह कर सकती है और ऐसा करने वाला यह विश्व का पहला बांध होगा। वहीं देखें तो फरवरी 2032 में प्रस्तावित है ये परियोजना, वहाँ 2032 तक ये तैयार हो जाएगा। वहीं दिबांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना से देखें तो विद्युत उत्पादन तो होगा ही, साथ ही बाढ़ नियंत्रण में भी सहायक होगा और इस परियोजना के माध्यम से प्रतिवर्ष ग्यारह हज़ार दो सौ तेईस मिलियन यूनिट जल विद्युत का उत्पादन होगा। स्वच्छ एवं हरित ऊर्जा प्राप्त होगी। उत्तरी ग्रिड को प्रेषित किया जाएगा इसके माध्यम से। अरुणाचल प्रदेश के विकास में 12 परसेंट मुफ्त बिजली प्रदान किया जाएगा और स्थानीय क्षेत्र के विकास में एक परसेंट मुफ्त बिजली दी जाएगी यहाँ से। दिबांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना। और भी कुछ परियोजनाएं हैं तो सिंद्रापोंग जल विद्युत स्टेशन की बात करते हैं तो भारत का सबसे पुराना जल विद्युत स्टेशन है और ये जो है आपका पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में स्थित है। 10 नवंबर उन्नीस अठारह सौ सत्तानवे को तैनात किया गया था ये स्टेशन, सिंद्रापोंग जल विद्युत स्टेशन। ये पूछ सकता है कहाँ पर है तो वेस्ट बंगाल में है, वेस्ट बंगाल में दार्जिलिंग में स्थित है, दार्जिलिंग में। तो दार्जिलिंग को नोट डाउन कर लीजिएगा।
इसकी स्थापित इंस्टॉलेशन जो कैपेसिटी है, विश्व का सबसे बड़ा संचालित क्षमता जल विद्युत संयंत्र चीन स्थित थ्री गॉर्जेस संयंत्र है, जिसकी क्षमता बाईस दशमलव पाँच गीगावाट है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं सेला सुरंग की बात करते हैं। सेला सुरंग राष्ट्र को समर्पित है सेला सुरंग। तो 9 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सेला सुरंग की आधारशिला रखी थी। तो 9 फरवरी को याद रखिएगा आप, सेला सुरंग ये पाँच वर्षों में तैयार होकर आपके सामने आ गया है। ये एक अप्रैल 2019 को प्रारंभ हो गया था इसका निर्माण कार्य। यहाँ पर जो याद रखने योग्य बातें हैं कि सेला सुरंग सबसे पहले पूछ ही सकता है कि कहाँ पर है, तो ये अरुणाचल प्रदेश में है सेला सुरंग। और सीमा सड़क संगठन का प्रोजेक्ट एक है, प्रोजेक्ट वर्तक, उसके अंतर्गत ये तैयार किया जा रहा है, किया गया था ये प्रोजेक्ट वर्तक। तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई पर स्थित है समुद्र तल से। वहीं सुरंग असम स्थित तेजपुर को अरुणाचल प्रदेश के तवांग से जोड़ने वाली सड़क पर बनाई गई है ये। सेला दर्रे, सेला सुरंग सेला दर्रे की हिम रेखा से काफ़ी नीचे बनाई गई है, जिससे बर्फ़ को बिना हटाए सभी मौसम में सुगमतापूर्वक यात्रा संभव हो सके। ऐसा अगर हो जाएगा तो असम को अरुणाचल प्रदेश से जोड़ने वाली जो बालीपारा चार द्वार तवांग है, बीसीटी जिसे बोलते हैं, सड़क पर समुद्र तल से लगभग जो है तेरह हज़ार सात सौ फीट की ऊंचाई पर सेला दर्रा पर स्थित है, जो अपने जोखिम भरे और दुर्गम मार्ग के लिए जाना जाता है। इसकी जो डिस्टेंस है वो कम हो जाएगी, लगभग डेढ़ घंटे कम हो जाएगी। ये दुई लेन वाला सड़क है, ये विश्व की सबसे लंबी दुई लेन सड़क है ये। इससे लोगों को लिए ही वरदान है, अरुणाचल प्रदेश के लोगों के लिए। इसके निर्माण के बाद तेजपुर से तवांग तक की यात्रा में लगने वाला जो समय है एक घंटे से अधिक की कमी आ जाएगी। सेला सुरंग की बात करते हैं तो भारत की सबसे ऊंची सुरंग है ये सेला सुरंग। इसको जो है सात मई 2024 को International Book of Honour England द्वारा तेरह हज़ार फीट की ऊंचाई पर स्थित सेला सुरंग को भारत की सबसे ऊंची सुरंग का मान्यता मिला है। ब्राक्सा पुल को भी देख लीजिए कि वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड आठ मई 2024 को London World Book of Records London द्वारा लद्दाख स्थित ब्राक्सा पुल को सबसे ऊंचे मल्टी स्पैन पुल का मान्यता मिला है। श्योक नदी पर स्थित है ब्राक्सा पुल। पहले नंबर तो याद रखिएगा कि लद्दाख में ही है, लद्दाख में है। और दूसरे नंबर याद रखिएगा कि श्योक नदी पर है, श्योक नदी पर, ठीक है, जो कि अक्सर पूछता है, श्योक नदी पर है। चौदह हज़ार नौ सौ फीट की ऊंचाई पर पुल का निर्माण किया गया है। एक सौ चौहत्तर दिनों में निर्मित यह पुल लद्दाख में भारतीय थल सेना के परिचालन और लॉजिस्टिक कनेक्टिविटी प्रदान करेगा।
एक और अच्छा सा क्वेश्चन जहाँ से आने की पॉइंट है ये, जहाँ से क्वेश्चन आने की प्रबल संभावना बनी रहेगी। सौर्य की सॉरी सौर्य की प्रतिमूर्ति, सौर्य मतलब ये इसका मतलब होता है कि ये लाचित बरफुकन को याद रखिएगा आप पहले नंबर। इनका जन्म हुआ था 24 नवंबर 1622 एवं मृत्यु हुई 25 अप्रैल सोलह को। असम असम में जो अहोम साम्राज्य था उसमें शाही सेना के जनरल थे ये लाचित बरफुकन। और उस समय जो मुगलों को पराजित भी किए थे ये, औरंगजेब के नेतृत्व में मुगलों को लगातार बढ़ती महत्वाकांक्षा पर रोक लगाने में सफलता हासिल किया था इन्होंने। सोलह सौ इकहत्तर ईस्वी में लड़े गए सराय घाट के युद्ध में असमिया सैनिकों को प्रेरित किया था। सोलह सौ इकहत्तर में लड़े गए। वहीं बात करते हैं कि वर्ष 2022 को लाचित बरफुकन को चार सौवीं जयंती मनाई गई है, मान्यता भी मिला है इनको, मनाई भी गई है। और सराय घाट का युद्ध याद रखिएगा, सराय घाट के युद्ध में लाचित बरफुकन की वीरता और असमिया सेना की विजय के स्मरण में असम में राज्य स्तर पर 24 नवंबर को लाचित दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये 24 नवंबर को याद रखिएगा, लाचित दिवस के रूप में याद रखिएगा। नरेंद्र मोदी ने जोरहाट असम में लाचित बरफुकन की कांस्य प्रतिमा बनाई है, इसलिए ये करंट में आ गया। ये कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया है, बनाई नहीं है, अनावरण किया है। ब्रॉन्ज स्टैचू लाचित बरफुकन का 24 नवंबर को लाचित दिवस मनाया जाता है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। ये कांस्य प्रतिमा जो है चौरासी फीट की ऊंचाई है, इकतालीस फीट इसका मंच ही है इस, और कुल ऊंचाई 125 फीट है। यह विश्व की लाचित बरफुकन की सबसे ऊंची प्रतिमा है। सौर की प्रतिमूर्ति नाम दिया गया है, रामबी सुतार ने इसका निर्माण किया है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं कि एकात्मकता की मूर्ति, मूर्ति से अक्सर क्वेश्चन आया हुआ है, तो यहाँ पर सौर्य की प्रतिमूर्ति किससे संबंधित है? लाचित बरफुकन से। एकात्मकता की मूर्ति जो बात करते हैं, ये आदि गुरु शंकराचार्य की एक विशाल मूर्ति है, एकात्मकता की मूर्ति। ये आपके मध्य प्रदेश में है, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अनावरण किया था इसका, और ये 2023 की खबर है, 21 सितंबर 2023 की बात है। ये खंडवा जिला है, वहाँ पर पुनासा तहसील है, ओंकारेश्वर में मानधाता पर्वत पर ये मूर्ति बनाई गई है, आदि गुरु शंकराचार्य से संबंधित है। 108 फीट ऊंची भी है, चौवन फीट ऊंचे एक आसन के ऊपर स्थित है, 27 फीट ऊंचे कमल की पंखुड़ी सदृश आधार बनाया गया है।
और स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस की अगर बात करते हैं तो ये doctor B R B R Ambedkar की कांस्य प्रतिमा है। 125 फीट ऊंची है ये, इक्यासी फीट एक मंच या आसन बोल सकते हैं ऊपर स्थित है, इसके ऊपर स्थित है। और मंच सहित इस प्रतिमा की अगर ऊंचाई बात करते हैं तो 206 फीट की है। और वहीं सबसे ऊंची प्रतिमा है ये विश्व में, डॉक्टर अंबेडकर की सबसे ऊंची प्रतिमा है। और विश्व में डॉक्टर अंबेडकर की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा जो हैदराबाद में स्थित है, इसकी ऊंचाई 175 फीट है। 125 फीट इसकी ऊंचाई है और आधार बात करते हैं 50 फीट का है। संसदीय विशेषाधिकार पर ऐतिहासिक निर्णय, नोट फॉर वोट मामला। अब ये आप मोस्ट इम्पॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, जो पॉलिटी से करंट क्वेश्चन आते हैं, current affairs को ट्रेडिशनल से मिला के बात करते हैं तो ये क्वेश्चन यहीं से आते हैं। अब जैसे संसदीय विशेषाधिकार, पहले नंबर तो आप यही जानिए कि संसदीय विशेषाधिकार होता क्या है। तो ये जो अधिकार होता है जो संसद के एक अनिवार्य अंग के रूप में संसद के प्रत्येक सदन को सामूहिक रूप से और प्रत्येक सदन के सदस्यों को व्यक्तिगत रूप से प्राप्त होता है। इसी के आधार पर जो ये लोग कार्य करते हैं, वरना आम नागरिक से इस इन्हें यही भिन्न बनाता है। इन अधिकारों के बिना वे अपने कर्तव्यों का निर्वहन क्षमतापूर्वक और प्रभावी रूप से नहीं कर सकते हैं, जो अन्य निकायों अथवा व्यक्तियों को प्राप्त अधिकारों से कहीं अधिक है। ये आर्टिकल में जिक्र है, आर्टिकल 105 और आर्टिकल 194। आर्टिकल 105 के तहत संसद को और राज्य विधानमंडल को जो है एक सौ चौरानवे के तहत उन्हें ये विशेषाधिकार मिला हुआ है। तो उनके सदनों, सदस्यों और समितियों की शक्तियां, विशेषाधिकार और उन्मुक्तियों का उल्लेख किया गया है आर्टिकल 105 और एक सौ चौरानवे में संसद और राज्य विधानमंडल में। ये मामला क्यों आया है, नोट फॉर वोट मामला? ये जो है सीता सोरेन बनाम भारत संघवाद था एक, उस पर सुनवाई हुई है। मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में हुई है। सात न्यायाधीशों की पीठ ने ये सुनवाई की है। चार मार्च 2024 को सुनवाई हुआ था। तो उन्नीस सौ अट्ठानवे के जो पी वी नरसिम्हा राव बनाम राज्य मामला था, पांच न्यायाधीशों द्वारा बहुमत के आधार पर फैसला दिया गया था, सर्वसम्मति को खारिज कर दिया है इन्होंने। किसकी अध्यक्षता? डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली सात न्यायाधीशों की पीठ ने ये उन्नीस सौ अट्ठानवे के पी वी नरसिम्हा बना नरसिम्हा राव बनाम राज्य मामले को खारिज कर दिया है। क्या था इसमें? साथ ही भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 के तहत रिश्वत लेने के मामले में संसद तथा विधानमंडल सदस्यों के खिलाफ कानून प्रवर्तन एजेंसियों द्वारा जांच व मुकदमा करने का मार्ग प्रशस्त भी हो गया है अब।
तो ऐतिहासिक निर्णय देने वाली खंडपीठ के सात सदस्य जो थे, justice D Y Chandrachud, justice A S Bopanna, justice M A Sundaresh और जस्टिस पी एस नरसिम्हा और जे बी परदीवाल, परदीवाला हैं ये, संजय कुमार और मनोज मिश्रा जस्टिस हैं सब। जो फैसला सुनाया है इसमें पी वी नरसिम्हा राव बनाम राज्य मामले में ये अपने फैसले को पलट दिए हैं। सुनाए गए अपने फैसले को पलटते हुए उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया है कि संसद सदस्य, सांसद और विधानमंडल सदस्य, विधायक सदन में वोट देने या भाषण देने के लिए रिश्वत लेने पर विशेषाधिकार के तहत अभियोजन से छूट का दावा नहीं कर सकते हैं। तो यही निर्णय दिए हैं, ये बात वहाँ पर लिखा गया है। फिर यहाँ पर देख लीजिए जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि मामला संविधान के अनुच्छेद 105 दो और अनुच्छेद एक सौ चौरानवे दो की व्याख्या से संबंधित था, जो संसद में किसी भी भाषण या वोट के लिए रिश्वत लेने के आरोप में आपराधिक मुकदमा चलाने के खिलाफ संसद राज्य विधानमंडल के सदस्यों को संसदीय विशेषाधिकार एवं प्रतिरक्षा प्रदान करता है। फिर नेक्स्ट टॉपिक है जो आपके लिए बेहद इम्पोर्टेंट होगा, पीएम सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना। आप इसमें ज़्यादा चीज़ें ना याद रखिएगा, इसमें बस ग्लासगो यूके में आयोजित हुआ संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2021 कॉप 26 में प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा घोषणा के अनुरूप नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय वर्ष 2030 तक 500 गीगावाट गैर जीवाश्म आधारित विद्युत उत्पादन क्षमता प्राप्त करने की दिशा में कार्यरत है। तो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय नवीकरणीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा जारी की गई है जो नवीकरणीय क्षमता सांख्यिकी 2023 एक रिपोर्ट की बात आती है इसमें कि भारत जो है नवीकरणीय ऊर्जा स्थापित क्षमता के संदर्भ में विश्व में चौथे स्थान पर है। तो ये स्थान याद रखिएगा, फोर्थ स्थान पे है भारत नवीकरणीय ऊर्जा स्थापित क्षमता में। वहीं पवन ऊर्जा की बात करते हैं तो भारत इसमें चौथा स्थान है। सौर ऊर्जा की बात करते हैं तो पांचवें स्थान पर है विश्व में। पवन ऊर्जा को याद रखिएगा चौथा और सौर ऊर्जा को पांचवा। अब ये जो है जितनी बातें बताई गई हैं पीएम की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को मंजूरी प्रदान की है। अभी पायलट प्रोजेक्ट पे ही ये चल रहा है। इसके तहत क्या होगा कि एक करोड़ घरों की छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली की स्थापना का लक्ष्य रखा गया है, निर्धारित किया गया है। केंद्र क्षेत्र की योजना है ये, केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। इसमें 300 यूनिट बिजली जो है पर मंथ, पर मंथ यहाँ लिखा है, पर मंथ मिलेगा।
फ्री में मिलेगा रूफटॉप योजना के तहत। 300 यूनिट निःशुल्क बिजली दिया जाएगा। कुल परिव्यय जो होगा पचहत्तर हज़ार इक्कीस करोड़ रुपए निर्धारित किया गया है। जबकि इस योजना की ही बात करें, इस योजना के तहत दो किलोवाट क्षमता तक की सौर ऊर्जा प्रणालियों के लिए जो लागत होगी साठ परसेंट राशि केंद्रीय वित्तीय सहायता से मिल जाएगी। वहीं दो किलोवाट से तीन किलोवाट के मध्य क्षमता वाली सौर ऊर्जा प्रणाली का लागत का जो आएगा चालीस परसेंट राशि सब्सिडी के रूप में मिल जाएगा। केंद्रीय वित्तीय सहायता है तीन किलोवाट क्षमता तक सौर ऊर्जा प्रणालियों की स्थापना के लिए ही प्रदान की जाएगी। प्रत्येक जिले में एक आदर्श सौर गांव विकसित किया जाएगा जो ग्रामीण क्षेत्र में छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली की स्थापना हेतु तो अनुकरणीय उदाहरण के रूप में कार्य करेगा। आदर्श सौर गांव विकसित किया जाएगा। अपने क्षेत्र में अगर बात करते हैं तो रूफटॉप और प्रणालियों की स्थापना को प्रोत्साहन करने के लिए स्थानीय शहरी निकायों एवं पंचायती राज संस्थानों को विभिन्न प्रोत्साहन के माध्यम से लाभान्वित किया जाएगा। कुल मिला के ये रूफटॉप स्कीम को जो है प्रमोट करने की बात हो रही है कि कैसे इसको सभी के लिए सुविधा युक्त बनाया जाएगा। रूफटॉप सौर प्रणाली के माध्यम से प्राप्त निःशुल्क बिजली और अधिशेष बिजली वितरण कंपनियों को बेचने से परिवार को प्रति वर्ष जो है पंद्रह हज़ार से अट्ठारह हज़ार तक की बचत आएगी। अभी एक साइंस का जो टर्म आता है नेट मीटरिंग का कॉन्सेप्ट आता है, नेट मीटरिंग। इसमें क्या ये यही है, नेट मीटरिंग के तहत क्या बात होती है कि जो सौर ऊर्जा का लगवा लेते हैं अपने ऊपर छत पे, तो वहाँ पर जितना बिजली उपभोग उपभोग करते हैं ये वो और जो बच गया बिजली उसको बिजली घर को दे देते हैं यहाँ पर। तो और बिजली विभाग वाले भी इन्हें जो बिजली देते हैं उसका पैसा नहीं लगता है फिर। तो नेट मीटरिंग में अगर देखा जाए तो ज़ीरो आ जाता है इनका, इसीलिए नेट मीटरिंग बात होती है। तो इस योजना के परिणाम स्वरूप अगर बात करते हैं तो आवासीय क्षेत्र में छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली की स्थापना 30 गीगावाट की सौर क्षमता की वृद्धि होगी। रूफटॉप सौर प्रणालियों में 25 वर्षीय जीवन काल के दौरान 750 720 मिलियन टन CO2 के बराबर उत्सर्जन में कटौती होगी। तो यहाँ पर CO2 की कमी आएगी। बोइंग सुकन्या कार्यक्रम, बोइंग सुकन्या कार्यक्रम ये जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया है यह कर कार्यक्रम। उद्देश्य क्या है कि भारतीय विमानन क्षेत्र में महिलाओं का सशक्तिकरण करना है। बोइंग सुकन्या कार्यक्रम की बात हो रही है, उद्देश्य यही है कि भारतीय जो एविएशन है उस क्षेत्र में महिलाओं का सशक्तिकरण की बात हो रही है। इसके माध्यम से भारत के बढ़ते विमानन क्षेत्र में देश भर से अधिक से अधिक बालिकाओं के प्रवेश की प्रवेश को सुगम बनाने की बात आ रही है। अब ऐसा नहीं है कि ये पहली बार ऐसा हो रहा है। तो स्टेम जो कार्यक्रम था भारत सरकार का, तो कार्यक्रम देश, यह कार्यक्रम देश की बालिकाओं और महिलाओं को STEM science, technology, engineering, mathematics and medicine भी थे, लेकिन यहाँ पर मैथमेटिक्स की बात हो रही है। जैसे क्षेत्र में महत्वपूर्ण कौशल को सीखने का अवसर मिलेगा। विमानन क्षेत्र में नौकरियाँ हैं तो प्रशिक्षण भी प्रदान किया जाएगा। डेढ़ सौ नियोजित स्थलों पर स्टेम प्रयोगशालाएँ निर्मित की जाएंगी। स्टेम क्षेत्र में करियर बनाने के लिए उनमें रुचि को जागृत किया जाएगा। यही है। तो बस ये पूछ सकता है कि बोइंग सुकन्या कार्यक्रम किससे संबंधित है, तो एविएशन से संबंधित है, भारतीय विमानन क्षेत्र से संबंधित है, महिलाओं को सशक्त सशक्तिकरण करना। फिर एक आता है बी I E T C परिसर, ये बेंगलुरु में कर्नाटक में Boeing India engineering and technology centre का उद्घाटन किया गया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया है। 1600 करोड़ रुपए की लागत से निवेश इन्वेस्टमेंट हुआ है। तिरालीस एकड़ क्षेत्र में यह निर्मित है। बोइंग द्वारा अमेरिका के बाहर इस प्रकार की सबसे बड़ा निवेश है और ये अमेरिका की कंपनी है, ये तो आपको पता ही होगा। बोइंग अमेरिका के बाहर बोइंग की सबसे बड़ी एरोस्पेस इंजीनियरिंग सुविधा है ये। और फरवरी 2023 में प्रधानमंत्री ने तुमकुरु कर्नाटक एच हेलीकॉप्टर विनिर्माण क्षेत्र को राष्ट्र को समर्पित भी किया है। एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर विनिर्माण सुविधा है ये। स्वाति पोर्टल की बात करते हैं। स्वाति पोर्टल आप देखेंगे 11 फरवरी 2024 को विज्ञान में महिलाओं एवं बालिकाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर नई दिल्ली स्थित इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी में स्वाति नामक पोर्टल लॉन्च किया है। अब स्वाति समझ, इसका पूर्ण रूप नाम जान लीजिए कि science for women technology and innovation. ये भी स्टेम से संबंधित है यहाँ पर, लेकिन एक यम का मतलब है medicine, science, technology, engineering, mathematics और मेडिसिन्स की बात हो रही है। इसी में महिलाओं को आगे लाने की बात हो रही है। ये महिलाओं और बालिकाओं का प्रतिनिधित्व करने वाला एकल ऑनलाइन पोर्टल बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। ये अपनी तरह का पहला पोर्टल है। ये संपूर्ण संवर्धनात्मक जो डाटाबेस है ये वहाँ पर रहेगा सारा डाटा। नई दिल्ली स्थित है ये। राष्ट्रीय पादप जीनोम अनुसंधान संस्थान द्वारा विकसित किया गया है ये। आप ये पॉइंट ज़रूर नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है इंस्टीट्यूशन से जब क्वेश्चन आता है तो ये पूछता है कि कहाँ पर स्थित है ये। तो नई दिल्ली में स्थित है एक राष्ट्रीय पादप जीनोम अनुसंधान संस्थान। तो ये आपसे जब भी पूछेगा तो ये पूछेगा कहाँ पर स्थित है। जीनोम अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में स्थित है। फिर आता है चुनावी बांड योजना को असंवैधानिक करार दे दिए हैं सुप्रीम कोर्ट ने। 2 जनवरी 2018 को जो है केंद्रीय वित्त मंत्रालय के आर्थिक कार्य विभाग द्वारा भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की धारा इकतीस तीन के तहत चुनावी बांड योजना 2018 को अधिसूचित किया गया था। उद्देश्य यही था कि राजनीतिक वित्त पोषण की व्यवस्था में पारदर्शिता लाना है। वित्त पोषण में जो काले धन का प्रयोग होता था उसको रोकने की बात हो रही थी। लेकिन 15 जनवरी 2024 को सुप्रीम कोर्ट की एक पाँच सदस्यीय संविधान पीठ ने इसको जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया है और इस योजना को रद्द करने का निर्णय भी लिया है। फिर आप देखेंगे कि इसमें जो पाँच सदस्य कौन-कौन से थे, भारत के सीजेआई डी वाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति संजीव खन्ना, न्यायमूर्ति भूषण रामकृष्ण गवई और न्यायमूर्ति जे बी परदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा शामिल थे इसमें। ये जो है वित्त पोषण से संबंधित सूचना को गोपनीय रखने के माध्यम से संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक एक के अंतर्गत मतदाताओं की मतदाताओं के सूचना के अधिकार का उल्लंघन करती थी। तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। उन्नीस एक ए जो है इम्पोर्टेंट है, इससे संबंधित रहेगा। इसमें लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा ट्वेंटी नाइन सी वन, वित्त अधिनियम 2017 की धारा एक सौ सैंतीस द्वारा संशोधित है और अधिनियम 2013 की धारा एक सौ बयासी तीन और वित्त अधिनियम 2017 की धारा एक सौ चौवन द्वारा संशोधित था और आयकर अधिनियम 1961 की धारा तेरह ए बी, वित्त अधिनियम 2017 की धारा 11 द्वारा संशोधित को असंवैधानिक घोषित करते हुए रद्द किया है। तो इतने धाराओं का उपयोग करते हुए चुनावी बांड को रद्द किया है ये सुप्रीम कोर्ट ने। कंपनी अधिनियम 2013 की धारा एक सौ बयासी एक में संशोधन के माध्यम से राजनीतिक दलों को असीमित कारपोरेट वित्त पोषण की अनुमति प्रदान करना संविधान के अनुच्छेद 14 का भी उल्लंघन है। यह आर्टिकल 14 आप यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिएगा, आर्टिकल 14 का उल्लंघन करता है। फिर बात करते हैं कि न्यायमूर्ति ने अपने इस निर्णय को पूर्ण रूप से प्रभावी बनाने के लिए चुनावी बांडों की जारीकर्ता बैंक यथा भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई को 12 अप्रैल 2019 से अब तक खरीदे गए चुनावी बांडों का विवरण देना होगा, ईसीआई के समक्ष प्रस्तुत करना ही होगा। 21 मार्च 2024 को एसबीआई ने उच्चतम न्यायालय को सूचित किया कि उसके पास मौजूद चुनावी बांडों को खरीद एवं नकदीकरण से संबंधित सभी विवरणों का पूर्ण खुलासा भारत निर्वाचन आयोग के समक्ष प्रस्तुत कर दिया है। अब जो चंदा बात करते हैं कि कितना किसको मिला है, भारतीय जनता पार्टी को छः हज़ार साठ दशमलव पाँच एक करोड़ रुपए के चंदा मिला हुआ है।
अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस को सोलह सौ नौ दशमलव पाँच तीन करोड़ रुपए और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को चौदह सौ इक्कीस दशमलव आठ पाँच करोड़ रुपए, भारतीय भारत राष्ट्र समिति बी आर एस को बारह सौ चौदह दशमलव इकसठ छः एक करोड़ रुपए और बीजू जनता दल को बी जे डी को सात सौ पचहत्तर दशमलव पाँच ज़ीरो करोड़ रुपए चंदा मिले हैं। वहीं बारह अप्रैल 2019 से पंद्रह फरवरी 2024 तक के ये आंकड़े हैं। शीर्ष जो कंपनियां चंदा दी हैं चुनावी बांड के माध्यम से, उसमें है पहले नंबर पे future gaming and hotel services private limited तेरह सौ अड़सठ करोड़ रुपए दी है। Megha engineering and infrastructure limited नौ सौ छाछठ crore, quick supply chain private limited चार सौ दस करोड़, वेदांता लिमिटेड चार सौ करोड़ और हल्दिया एनर्जी लिमिटेड तीन सौ सतहत्तर करोड़ दिया है। चुनावी बांड की बात जब करते हैं तो एक वचन पत्र होता है के रूप में जारी किया जाता है, प्रोमिसरी नोट के रूप में जारी किया जाता है। ये धारक के लिए बैंकिंग उपकरण होता है, इसे खरीदने वाले और प्राप्तकर्ता वाले का नाम नहीं लिखा होता है। और इसमें जो है, जो खरीदेगा ये वही जो भारत का नागरिक है। अब भारत में निर्मित या स्थापित किसी कारपोरेट निकाय द्वारा ये बांड खरीदे जा सकते हैं। एक हज़ार के हैं, दस हज़ार के हैं, एक लाख के, दस लाख के और एक करोड़ के मूल्य वाले बांड चुनावी बांड हैं। ये पंद्रह दिनों की अवधि मिलती है इसको, वैध तक वैध होता है पंद्रह दिनों तक के लिए ये। और अगर पंद्रह दिन के बाद नहीं ये इसको बैंक में जमा किया गया तो ये प्रधानमंत्री राहत कोष में जमा कर दिया जाता है। अगर इसे भुनाए भुनाएंगे नहीं तो पंद्रह दिन के बाद जो है प्रधानमंत्री राहत कोष में ये जमा हो जाएगा। नॉन रिफंडेबल होता है ये और केवल राजनीतिक दल द्वारा ही भुनाया जा सकता है, ये भी याद रखिएगा। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा 29 ए के तहत पंजीकृत और लोकसभा या राज्य विधानसभा के पिछले आम चुनाव में कुल मतों के न्यूनतम एक प्रतिशत मत प्राप्त करने वाले दल ही चुनावी बांड प्राप्त करने के पात्र हों। यह बांड जो है चुनावी बांड योजना के तहत भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई को बांड जारी करने और भुनाने के लिए अधिकृत बैंक के रूप में अधिसूचित किया गया था। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर भारत रत्न 2024। ये भारत रत्न जो है देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है ये, और मानवीय उद्यम के किसी क्षेत्र में असाधारण योगदान हेतु प्रदान किया जाता है। ये उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुआ है, अब तक जो है 53 लोगों को भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है, जिसमें 48 महिलाएं हैं और पाँच सॉरी 48 पुरुष हैं, पाँच महिलाएं हैं यहाँ पर।
यहाँ पर याद जो रखना है कि अभी 30 मार्च 2024 को राष्ट्रपति भवन में एक समारोह आयोजित हुआ है, जिसमें द्रौपदी मुर्मू ने देश के चार प्रतिष्ठित हस्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया है। और वो चार प्रतिष्ठित हस्तियाँ कौन हैं? कर्पूरी ठाकुर को मिला है, चौधरी चरण सिंह को, पीवी नरसिम्हा राव को और एम एस स्वामीनाथन को मिला है। जबकि वहीं बात करें इकतीस मार्च 2024 को राष्ट्रपति ने लाल कृष्ण आडवाणी के नई दिल्ली स्थित उनके आवास पर आयोजित एक औपचारिक समारोह में भारत रत्न से सम्मानित किया है। तो अगर लाल कृष्ण आडवाणी की बात छोड़ दिया जाए तो चारों विभूतियों को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट है कि किसको कौन मतलब कौन लिया है ये, पीवी नरसिम्हा राव के जो प्रदत्त भारत रत्न मिला है उनके सुपुत्र पीवी प्रभाकर राव ने ग्रहण किया है। चौधरी चरण सिंह के जो है इनके पौत्र जो है जयंत चौधरी ने ग्रहण किया है। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन की पुत्री ने, सुपुत्री ने ग्रहण किया है, डॉक्टर नित्या राव नाम है इनका। कर्पूरी ठाकुर की ओर से अगर देखा जाए तो सुपुत्र हैं रामनाथ ठाकुर ने ग्रहण किया है। कर्पूरी ठाकुर का नाम याद रखिएगा, बीपीएससी का अगर आपका एग्जाम होगा तो इनसे संबंधित एक क्वेश्चन आता है, क्योंकि अब करंट का भी मुद्दा है तो ये आप के लिए और भी महत्वपूर्ण पर्सनालिटी के रूप में आएंगे। तो कर्पूरी ठाकुर एक प्रसिद्ध स्वतंत्र सेनानी, राजनीतिज्ञ और शिक्षक थे। जननायक के नाम से जाने जाते थे ये। दो बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में रहे हैं। बिहार के पिछड़े वर्गों, बैकवर्ड क्लासेस के लिए आरक्षण लागू करने के लिए इन्हें याद किया जाता है। इन्होंने उस समय मुंगेरी लाल आयोग की रिपोर्ट की सिफारिश के आधार पर राज्य में सर्वप्रथम जो है सर्वप्रथम पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण को लागू किया था। जननायक कर्पूरी ठाकुर विधि विश्वविद्यालय बक्सर बिहार में स्थित है। इनके नाम से ही जो है जननायक एक्सप्रेस ट्रेन चलती है दरभंगा जंक्शन से अमृतसर जंक्शन तक के मध्य। लाल कृष्ण आडवाणी की बात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक हैं ये। जून 2002 से 2004 तक ये उप प्रधानमंत्री भी रहे हैं भारत के, और सबसे लंबी अवधि तक भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में कार्य भी किए हैं। वहीं चौधरी चरण सिंह की बात करते हैं तो ये 28 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी से 14 जनवरी 1980 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। दो बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के पद पे भी रहे हैं और भारतीय लोक दल नामक एक पार्टी की स्थापना भी किए थे। उत्तर प्रदेश में भूमि सुधारों में मुख्य वास्तुकार थे ये।
पीवी नरसिम्हा राव की बात करते हैं तो भारत के प्रधानमंत्री रहे हैं 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे से 16 मई उन्नीस सौ छियानवे तक। केंद्र सरकार ने व्यापक आर्थिक स्थिरीकरण की नीति अपनाई। इनके नेतृत्व में तत्कालीन केंद्र सरकार ने व्यापक आर्थिक स्थिरीकरण की नीति अपनाई और संरचनात्मक सुधारों की शुरुआत भी की थी। इन्हें प्रायः जो है भारतीय आर्थिक सुधारों के जनक के रूप में संदर्भित भी किया जाता है। एम एस स्वामीनाथन ये अपने आप में फ़ेमस पर्सनालिटी हैं कि कृषि वैज्ञानिक भी थे, हरित क्रांति के जनक हैं ही, और टाइम मैगजीन ने इन्हें बीसवीं सदी के बीस सबसे प्रभावशाली एशियाई लोगों में से एक के रूप में सम्मानित भी किया है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में चेन्नई में M S Swaminathan research foundation की स्थापना भी की गई थी। ये राष्ट्रीय डॉल्फिन शोध केंद्र का उद्घाटन, अगर आपका बीपीएससी का एग्ज़ाम है सत्रहवीं तो आप इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। नदी डॉल्फिन पूरी तरह से जलीय स्तनधारियों का समूह होता है। मीठे पानी या खारे पानी में पाई जाती हैं। विश्व में छः जीवित जो नदी डॉल्फिन है, छः जीवित प्रजातियां हैं इनकी। कौन कौन सी हैं? अमेजन डॉल्फिन है, सिंधु नदी डॉल्फिन है, गंगा नदी डॉल्फिन है, इरावदी नदी डॉल्फिन और तुकुजी नदी डॉल्फिन है, यांगत्जे फिनलेस पोरपाइज है। और सातवीं अगर बात करते हैं नदी डॉल्फिन की तो बैजी है, जो चीन नदी डॉल्फिन कहा जाता है। 2006 में इसे विलुप्त घोषित कर दिया गया था। तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राष्ट्रपति राष्ट्रीय डॉल्फिन शोध केंद्र का उद्घाटन किया है। पटना में स्थित है ये। एशिया में अपनी तरह का यह पहला केंद्र है। एक ही छत के नीचे सभी आवश्यक उपकरण प्रदान करेंगे डॉल्फिन से संबंधित। और प्राकृतिक पर्यावास में उनके व्यवहार के विभिन्न पहलुओं का गहन शोध करेंगे। साथ ही साथ विभिन्न कारकों जैसे डॉल्फिन के भोजन संबंधी आदतों, बदलते पर्यावरण में उनके अनुकूलता का भी अध्ययन किया जाएगा। नदी डॉल्फिन के संरक्षण के लिए वैश्विक घोषणा जो हुआ 24 अक्टूबर 2023 को एशिया और दक्षिण अमेरिका के 11 देशों ने विश्व की नदी डॉल्फिन को छः जीवित प्रजातियों को विलुप्त होने से बचाने के लिए कोलंबिया की राजधानी बोगोटा, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। कोलंबिया की राजधानी बोगोटा में एक ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। Global declaration for river dolphin by two thirty two thousand thirty ये हस्ताक्षर करता है। ग्यारह देश शामिल है इसमें, Bangladesh, Bolivia, Brazil, Cambodia, Bharat और कोलंबिया, इक्वाडोर, नेपाल, पाकिस्तान, पेरू और वेनेजुएला है। और भारत में राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है। ये बात आप याद रखिएगा, पाँच अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाता है।
सुदर्शन सेतु का उद्घाटन की बात करते हैं। सुदर्शन सेतु अब देवभूमि द्वारका में गुजरात के कच्छ की खाड़ी में दक्षिणी क्षेत्र में स्थित एक जिला है ये। और इसी ज़िले में देखा जाए जो चार धाम की यात्रा लोग करते हैं तो उसमें से एक ये भी है। इस ज़िले में स्थित द्वारका नगर हिंदुओं के चार पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है, जिन्हें चार धाम श्री बद्रीनाथ धाम उत्तराखंड में है, जो द्वारका श्री द्वारकाधीश मंदिर है। गुजरात की बात करते हैं, जो ये द्वारकाधीश मंदिर गुजरात में है। और पुरी श्री जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा में है। रामेश्वरम तमिलनाडु, ये चार धाम यात्रा के लिए फेमस है। देवभूमि द्वारका में स्थित बेट द्वारका एक छोटा सा द्वीप है। ये लगभग नौ किलोमीटर में लंबा है और जी ये जीरो पॉइंट फाइव से दो किलोमीटर चौड़ा है। अभी तक इस द्वीप पर केवल छोटे छोटे नौकाएँ चलती थी, जो बेट द्वारका और ओखा के नौका टर्मिनलों के मध्य नियमित रूप से संचालित होती थी। अब बेट द्वारका द्वीप यहाँ पर स्थित मंदिरों एवं समुद्र तटों के लिए प्रसिद्ध है ही। इस द्वीप की जो स्थिति मुख्य पर्यटक आकर्षण बेट द्वारकाधीश मंदिर है, जहाँ पर लोग जाते हैं दर्शन करने। तो 25 फरवरी 2024 को पीएम ने सुदर्शन सेतु का उद्घाटन किया है। ओखा मुख्य भूमि को बेट द्वारका द्वीप से जोड़ेंगे अब। और 7 अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस सेतु की आधारशिला रख दी है, रखी थी। और इस सुदर्शन सेतु की कुल लंबाई लगभग दो दशमलव तीन दो किलोमीटर है। 900 मीटर लंबा केबल के सहारे टिका हुआ है और देश का सबसे लंबा केबल आधारित सेतु है। तो ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा कि देश का सबसे लंबा केबल आधारित सेतु है ये। चार लेन वाली संरचना के रूप में डिजाइन भी किया गया है। सेतु की चौड़ाई की बात करते हैं तो सत्ताईस दशमलव दो जीरो मीटर है और दोनों तरफ दो दशमलव पाँच मीटर चौड़े फुटपाथ हैं, ढाई मीटर का फुटपाथ भी है। इस सेतु के निर्माण के बाद द्वारका एवं बेट द्वारका के बीच यात्रा के समय में कटौती आ जाएगी। जो नौका सिर्फ छोटे छोटे नौका से ज़्यादा जाता था तो अब वो नहीं होगा। प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना की बात करें तो केंद्रीय मत्स्य पालन, बहुपालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का कार्यान्वयन किया जा रहा है। तो केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय द्वारा ये P M M S Y का कार्यान्वयन किया जा रहा है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का। समग्र विकास के लिए बीस हज़ार पचास करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट हुआ है इसमें, और मत्स्य पालन क्षेत्र में होने वाला अब तक का सबसे बड़ा निवेश भी है ये।
नीली क्रांति के रूप में जाना जाता है, ये आपको पता भी है, मत्स्य पालन का क्षेत्र है। 2020 से 21 से वित्त वर्ष 2024-25 तक पाँच वर्ष की अवधि के लिए सभी राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों में कार्यान्वित की जा रही है। ये प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना 10 सितंबर 2020 को लॉन्च भी किया गया था। ये लॉन्च डेट आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर क्वेश्चन आ जाते हैं लॉन्च डेट से। 10 सितंबर 2020 को लॉन्च किया गया था। 8 फरवरी 2024 को जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना को मंजूरी प्रदान कर दी गई है। फिर 11 सितंबर 2024 को केंद्रीय मंत्री राजीव रंजन सिंह द्वारा इस योजना का शुभारंभ किया गया है। यह P M S P M M S के अंतर्गत जो है, एम एस वाई के अंतर्गत केंद्रीय क्षेत्र की एक उपयोजना है और ये चार वर्षों की अवधि के लिए कार्यान्वित की जाएगी। उद्देश्य यही है कि मत्स्य पालन क्षेत्र को औपचारिक बनाना, मत्स्य पालन से जुड़े सूक्ष्म और लघु उद्योगों को समर्थित देना है, समर्थन देना है। उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता की बात करते हैं तो संविधान में आर्टिकल में जिक्र है कि आर्टिकल 44 संविधान के भाग चार में है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में अनुच्छेद 44 में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता की बात कर की जाती है। यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात स्पष्ट रूप से उल्लेख है। उत्तराखंड लागू करने वाला दूसरा बन जाएगा ये। तो इसमें सबसे पहले कहाँ पर लागू है तो गोवा में जो है यू सी सी लागू है, uniform civil code for the citizen, citizen, citizen नहीं सिटीजन। तो राज्य भारत के जो है समस्त राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त कराने का प्रयास करेगा। इसमें इसका अर्थ यही होगा कि भारत में रहने वाले प्रत्येक नागरिक, चाहे वह किसी भी धर्म और जाति का हो, उसके लिए एक समान कानून होगा। यहाँ समान नागरिक संहिता एक देश एक कानून की अवधारणा पर आधारित है। अगर ये पूरे देश में लागू हो जाएगा तो सबके लिए अच्छा रहेगा, एक देश एक कानून। ये अभी 6 फरवरी 2014 को, सॉरी 6 फरवरी 2024 को यह विधेयक समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 शीर्षक से विधानसभा में प्रस्तुत किया गया था। उत्तराखंड समान नागरिक संहिता विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य बन जाएगा। ये देश का पहला राज्य बन जाएगा विधेयक पारित करने वाला। और वहीं 11 मार्च 2024 को भारत के संविधान के अनुच्छेद 201 के अधीन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024 विधेयक को स्वीकृति भी प्रदान कर दी है अनुच्छेद 201 के तहत।
इस प्रकार यह उत्तराखंड का अधिनियम संख्या तीन वर्ष 2024 के रूप में 12 मार्च 2024 को अधिसूचना द्वारा प्रकाशित कर दिया गया। उद्देश्य क्या होगा कि विवाह जो मैरिज होता है, विवाह विच्छेद, डाइवोर्स जो होता है, उत्तराधिकार, सहवासी संबंध, विषयक कानूनों और तत्व संबंधी मामलों को नियंत्रित एवं विनियमित करना है। संपूर्ण उत्तराखंड राज्य पर इसका विस्तार होगा, उन निवासियों पर भी लागू होगा जो उत्तराखंड से बाहर हैं, उन पर भी ये संहिता लागू होगा, उन तक ही विस्तार रहेगा। तो भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छाछठ के खंड 25 में सहपठित अनुच्छेद 342 के अंतर्गत निर्धारित किसी भी अनुसूचित जनजाति के सदस्यों पर इस संहिता के अंतर्विष्ट कोई प्रावधान लागू नहीं होगा। तो एस टी के लिए ये नहीं होगा जो आर्टिकल में जिक्र है। फिर हम लोग यहीं तक करते हैं, बाकी राम जन्मभूमि से जो है नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.